नमस्कार दोस्तों, मैं मुकुंद आप लोगों को एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel target of exam पर। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे भारतीय राजव्यवस्था एवं संविधान का कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में। तो ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को। इस वीडियो के लास्ट में मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। दोस्तों, अगर आप किसी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा पास वाले बेल आइकन को भी ऑन कर दें। तो चलते हैं दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आपातकाल की व्यवस्था है? इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 360। दोस्तों, अनुच्छेद 360 जो है वित्तीय आपातकाल की व्यवस्था रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? इसका आंसर हो जाएगा एकल नागरिकता। दोस्तों, भारतीय संविधान एकल नागरिकता प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में कहाँ किया था? इसका आंसर हो जाएगा नागौर, राजस्थान। दोस्तों, प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में नागौर, जो कि राजस्थान में किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनरीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय विकास परिषद। दोस्तों, पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनरीक्षण जो है पंचवर्षीय राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा राज्यपाल। दोस्तों, राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए राज्य के गठन अथवा सीमा में परिवर्तन का अधिकार किसे है? दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा संसद को। नए राज्य का गठन अथवा सीमा में परिवर्तन का अधिकार जो है संसद को है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में लोकसभा किसके द्वारा भंग की जा सकती है? इसका आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री के परामर्श से राष्ट्रपति के द्वारा। दोस्तों, प्रधानमंत्री के परामर्श से राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा भंग किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। दोस्तों, भारतीय संविधान में संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ था? दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा 3 अप्रैल 1952 को। दोस्तों, 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन ईस्वी को राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष को कौन चुनते हैं? दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा लोकसभा के सभी सदस्य। दोस्तों, लोकसभा के जितने भी सदस्य होते हैं जो भी वह लोकसभा अध्यक्ष को चुनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई। दोस्तों मोरारजी देसाई जो थे प्रथम प्रधानमंत्री थे जो कि अपने पद से त्यागपत्र दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब तक पद पर रहते हुए कितने प्रधानमंत्रियों का निधन हो चुका है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा तीन। अब तक तीन प्रधानमंत्री ऐसे हुए हैं जिनका निधन अपने पद पर रहते हुए हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रधान राष्ट्रपति होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधित विवाद को किसके, किसे निर्देशित किया जाता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय को। दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय जो है राष्ट्रपति पद पर जो भी विवाद होता है या तो चुनाव में उसको निपटाने करने, निपटाना करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय का सहारा लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन अधिनियम ने लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 545 निर्धारित किया है? इसका आंसर हो जाएगा इकतीसवां संविधान संशोधन। दोस्तों इकतीसवां संविधान संशोधन के तहत 545 लोकसभा सदस्यों का संख्या निर्धारित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के सदस्यों को किस, किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा प्रांतों के विधानसभाओं ने। प्रांतों के विधानसभाओं ने संविधान सभा के सदस्यों को प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बनाया गया? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ। दोस्तों उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ में अपना राज्य क्षेत्र बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद सामाजिक समानता का अधिकार प्रदान करता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद पंद्रह। दोस्तों अनुच्छेद पंद्रह जो है संविधान का, जो कि सामाजिक और समानता का अधिकार प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद पर सबसे कम अवधि के लिए पदारूढ़ रहने वाले व्यक्ति कौन है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा जाकिर हुसैन। दोस्तों जाकिर हुसैन जो है राष्ट्रपति हैं जो कि सबसे कम अवधि तक अपने पद पर रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यों की भाषाई आधार पर गठन किस वर्ष किया गया था? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, जो कि आंध्र प्रदेश था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद बत्तीस। दोस्तों अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा के नाम से कहा जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा 243। बिहार विधानसभा में सदस्यों की संख्या 243 निर्धारित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संपूर्ण संविधान किस तिथि को प्रभाव में आया? इसका आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1950। दोस्तों 26 जनवरी 1950 ईस्वी को भारतीय संविधान अपने प्रभाव में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के चुनाव क्षेत्र का परिसीमन किस वर्ष की जनगणना के बाद किया जाएगा? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा 2026। 2026 के बाद चुनाव में फेर या बदल किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा किसी धन विधेयक को कितनी अवधि तक रोक सकता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा 14 दिन। 14 दिन तक राज्यसभा किसी भी धन विधेयक को अपने रोक सकता है, अपने अधीन रोक सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा को किस वर्ष राज्य का दर्जा दिया गया? इसका आंसर हो जाएगा 1987 को। दोस्तों 1987 को गोवा को राज्य का दर्जा दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगर निगम के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहा जाता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा महापौर। दोस्तों महापौर जो है नगर निगम का सर्वोच्च अधिकारी को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई थी? इसका आंसर हो जाएगा 14। दोस्तों प्रथम लोकसभा चुनाव में 14 राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री का सचिवालय किसके अधीन होता है? इसका आंसर हो जाएगा गृह मंत्रालय। दोस्तों गृह मंत्रालय के अधीन प्रधानमंत्री का सचिवालय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा द्वारा पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? दोस्तों तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का गणतंत्र के रूप में जन्म कब लिया? दोस्तों भारत जो है गणतंत्र 26 जनवरी 1950 ईस्वी को गणतंत्र के रूप में जन्म लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान भारतीय संविधान कितने भागों में विभाजित है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा 22 भाग। दोस्तों 22 भाग तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद भारतीय संविधान में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत संविधान में संशोधन संबंधित पहल का अधिकार किसे है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा भारतीय संसद को। भारतीय संसद को संविधान में संशोधन करने का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किस प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा संविधान संशोधन की प्रक्रिया। दोस्तों संविधान संशोधन तीन सौ अड़सठ के अनुच्छेद में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार भारत का स्वरूप क्या है? दोस्तों भारतीय संविधान के अनुसार भारत का स्वरूप जो है संघीय राज है। संघीय राज मतलब होता है बहुत सारे राज्यों को मिलकर के एक देश बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। दोस्तों चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मताधिकार के लिए न्यूनतम अवधि आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर के अठारह वर्ष किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया? दोस्तों इसका आंसर जगह इकसठवां संविधान संशोधन द्वारा मताधिकार की आयु जो है इक्कीस वर्ष से घटा करके अठारह वर्ष किया गया। पहले इसका वर्ष इक्कीस वर्ष था, अब इसका वर्ष अठारह वर्ष कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा संसद के किसी भी सदन द्वारा, चाहे वह लोकसभा हो या राज्यसभा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 123। दोस्तों अनुच्छेद एक सौ तेईस के तहत संविधान में राष्ट्रपति पर अध्यादेश जारी करने का शक्ति प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा भारत में उत्तरदायी शासन की स्थापना की गई? इसका आंसर हो जाएगा 99 को भारतीय शासन अधिनियम के द्वारा, उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम के द्वारा सर्वप्रथम जो है भारत उत्तरदायी शासन की स्थापना किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का स्वरूप संविधान का प्रारूप संविधान सभा ने कब स्वीकृत किया? इसका आंसर हो जाएगा 22 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। संविधान का स्वरूप संविधान जो है सभा ने 22 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को स्वीकृत किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में भारत को क्या कहा गया है? इसका आंसर हो जाएगा राज्यों का संघ। दोस्तों राज्यों का संघ संविधान के भाग एक में कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर सच्चिदानंद सिंह। दोस्तों संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष जो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का मैग्ना कार्टा संविधान के किस भाग को कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा भाग तीन। दोस्तों भारत का मैग्ना कार्टा संविधान के भाग तीन को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा छः। दोस्तों वर्तमान में भारतीय नागरिकों को छः प्रकार की मौलिक अधिकार प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में दल बदल विरोधी कानून पास हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा राजीव गांधी के कार्यकाल में। दोस्तों राजीव गांधी के कार्यकाल में दल बदल विरोधी कानून पास हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायपालिका के कार्यपालिका से पृथक होने की बात कही गई है? इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 50। दोस्तों अनुच्छेद 50 में कार्यपालिका से न्यायपालिका को पृथक यानी अलग करने की बात कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बी एन राव। दोस्तों बी एन राव जो थे भारतीय संविधान के संवैधानिक सलाहकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना में संशोधन करने के बाद क्या शब्द जोड़ा गया? दोस्तों इसका आंसर, आंसर हो जाएगा पंथ निरपेक्ष समाजवाद और अखंडता शब्द को जोड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त विधेयक संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है या किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा केवल लोकसभा। वित्त विधेयक जो है केवल लोकसभा में पारित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा राज्यपाल में। राज्यपाल में कार्य-, कार्यपालिका शक्ति राज्य की निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्वाधीनता अधिनियम को किस दिन ब्रिटिश सम्राट की स्वीकृति मिली थी? इसका आंसर हो जाएगा 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। दोस्तों 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस तारीख को भारतीय स्वाधीनता अधिनियम को ब्रिटिश साम्राज्य की स्वीकृति मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना में हमारे देश का कौन सा नाम उल्लेखित है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा भारत और इंडिया। यह लिखा हुआ है भारत जो कि इंडिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के तहत अस्पृश्यता को समाप्त करने की बात कही गई है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 17। अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता यानी छुआछूत की बात कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पंचायत राज अधिनियम कब लागू हुआ था? इसका आंसर, आंसर हो जाएगा 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। दोस्तों 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को भारत में पंचायत राज व्यवस्था अधिनियम लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा केंद्रीय मंत्रिमंडल। दोस्तों केंद्रीय मंत्रिमंडल जो है राष्ट्रपति का अभिभाषण तैयार करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायत के चुनाव करने के लिए निर्णय किसके द्वारा लिया जा सकता है? इसका आंसर हो जाएगा राज्य सरकार द्वारा। दोस्तों पंचायत में राज्य सरकार द्वारा निर्णय लिया जाता है चुनाव करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद 72 के क यानी 1 की व्यवस्थाओं के अनुसार कौन सा मृत्युदंड करने मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा केवल राष्ट्रपति। दोस्तों 72 के 1 के तहत केवल राष्ट्रपति मृत्युदंड की क्षमा दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के निर्माण की दिशा में उल्लेखनीय योगदान देने वाले उद्देश्य प्रस्ताव का संबंध किससे है? दोस्तों उद्देश्य प्रस्ताव जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसूचित क्षेत्र के प्रशासन से संबंधित प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में दी गई है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा पश्चिमी अनुसूची में। दोस्तों पश्चिमी अनुसूची में जो है अनुसूचित जाति यानी एस सी एस टी का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार में विभिन्न मंत्रालय और विभागों में कार्यों का बंटवारा कौन करता है? इसका आंसर हो जाएगा मंत्रिमंडल के सचिवालय। दोस्तों मंत्रिमंडल के सचिवालय जो है विभिन्न मंत्रालय और विभागों में कार्य का बंटवारा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने 1956 में संविधान के किस संशोधन द्वारा जम्मू कश्मीर राज्य का भारत का प्रांत बताया था? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सतवां संविधान संशोधन। दोस्तों संविधान संशोधन सतवां में उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में जम्मू कश्मीर एक भारत का राज्य है यह बताया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने का प्रावधान है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 124। दोस्तों अनुच्छेद 124 जो है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने का प्रावधान है, बट राष्ट्रपति पर महाभियोग इकसठ के तहत लगाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संसदीय प्रजातंत्र किस देश से प्रभावित है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ब्रिटेन से। दोस्तों ब्रिटेन से जो है प्रजातंत्र यानी संसदीय प्रजातंत्र प्रभावित है यानी लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा भारत में उत्तरदायी शासन की व्यवस्था की गई है? इसका आंसर जाएगा उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम के द्वारा, जो कि पीछे आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के शासनाध्यक्ष का संबोधन किसके द्वारा किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री के द्वारा। दोस्तों प्रधानमंत्री के द्वारा शासनाध्यक्ष को संबोधित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा फजल अली। दोस्तों फजल अली जो थे उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में गठित राज्य पुनर्आयोग के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण किस अनुच्छेद के तहत प्राप्त है? इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 21 के तहत। दोस्तों अनुच्छेद 21 के तहत प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ के रूप में किसके नेतृत्व में हुआ था? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा श्याम प्रसाद मुखर्जी। दोस्तों श्याम प्रसाद मुखर्जी जो है उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ के रूप में भारतीय जनता पार्टी की स्थापना किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के प्रवर्तन के बाद सबसे पहले राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लागू किया गया था? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा पंजाब। दोस्तों पंजाब में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं में सम्मिलित किए गए विषयों की संख्या कितनी थी? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में लोकसभा आयोग का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद पंद्रह। अनुच्छेद पंद्रह में लोकसभा आयोग का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बीजी खरे। बीजी खरे जो थे राज्यसभा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ब्रिटेन के संविधान से। ब्रिटेन के संविधान से एकल नागरिकता का प्रधान प्रावधान लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संघ का राष्ट्रपति किसके परामर्श से कार्य करता है? इसका आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा यह तय किया गया कि राष्ट्रपति मंत्री मन, मंत्रिपरिषद की राय मानने के लिए बाध्य है? इसका आंसर हो जाएगा बयालीसवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संघीय कार्यपालिका शक्ति का स्वरूप किस देश से मिलता जुलता है? इसका आंसर हो जाएगा इंग्लैंड से। दोस्तों इंग्लैंड से भारतीय जनसंघ यानी संघीय कार्यपालिका शक्ति का स्वरूप लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का संबंध किससे है? इसका आंसर हो जाएगा किसी राज्य के राष्ट्रपति शासन लागू करने से। दोस्तों किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने का अधिकार उन्नीस अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के संबंध में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ? इसका आंसर हो जाएगा सितंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को। सितंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे?
वीडियो का इंतजार कीजिए।
इसका आंसर हो जाएगा भीमराव अंबेडकर।
जय हिंद।
दोस्तों भीमराव अंबेडकर जो है प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति कितने एंग्लो इंडियन सदस्य लोकसभा में मनोनीत कर सकता है? इसका आंसर हो जाएगा दो। राष्ट्रपति जो है एंग्लो इंडियन दो गो के दो गो लोकसभा में मनोनीत कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी निर्धारित की गई है? इसका आंसर हो जाएगा पैंसठ साल। दोस्तों पैंसठ साल जो है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की अधिकतम आयु निर्धारित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति के चुनाव में प्रधानमंत्री कब मतदान का अधिकारी नहीं होता है? इसका आंसर हो जाएगा जब वह संसद का सदस्य नहीं होता है तब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राष्ट्रपति का चुनाव आम है या सहमति से हुआ है? इसका आंसर हो जाएगा नीलम संजीव रेड्डी। दोस्तों नीलम संजीव रेड्डी का जो राष्ट्रपति हैं इनका चुनाव आम सहमति से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई केंद्रीय मंत्री कब लोकसभा में मतदान का अधिकार नहीं होता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा जब वह लोकसभा सदस्य नहीं होता है। दोस्तों जब वह लोकसभा सदस्य नहीं होता है तब वह मतदान देने का अधिकारी नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्रिपरिषद में अधिकतम कितने सदस्य हो सकता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा संविधान में यह संबंध में उल्लेखित सीमाएं उल्लेख नहीं है। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कि इसमें कोई उल्लेखित नहीं है कितना हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक राज्य में मंत्रिपरिषद किसके समक्ष शपथ ग्रहण करता है? इसका आंसर हो जाएगा राज्यपाल के समक्ष। दोस्तों राज्यपाल के समक्ष राज्य के मंत्रिपरिषद जो है शपथ ग्रहण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों को लागू करने की जिम्मेदारी किसकी है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को। दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय को मूल अधिकार को लागू करने का जिम्मेदारी रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकों के मूल कर्तव्य संविधान में किस भाग में दिया गया है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा भाग चार में। दोस्तों भाग चार में नागरिक के बारे में मूल कर्तव्य दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के वह राष्ट्रपति जो पूर्व में लोकसभा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा नीलम संजीव रेड्डी। दोस्तों नीलम संजीव रेड्डी जो है वह राष्ट्रपति हैं जो पूर्व में लोकसभा अध्यक्ष भी रह चुके थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धन विधेयक को संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा लोकसभा। दोस्तों लोकसभा में धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है। लोकसभा को निम्न सदन बोला जाता है और राज्यसभा को उच्च सदन बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के प्रत्येक सदन की बैठक की कार्यसूची में पहला विषय क्या होता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा प्रश्नकाल। दोस्तों प्रश्नकाल संसद के प्रत्येक सदन की बैठक का कार्यसूची में पहला विषय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के तहत केरल भूमि सुधार कानून को नौवीं अनुसूची में स्थान दिया गया? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उनतीसवीं संविधान संशोधन के द्वारा। दोस्तों उनतीसवीं संविधान संशोधन के द्वारा केरल भूमि सुधार कानून को नौवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का प्रारूप करने के लिए संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन कब किया गया? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। दोस्तों उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान का प्रारूप करने का संविधान सभा द्वारा प्रस्तुत समिति का गठन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के अंतर्गत अंतिम दिन सभा के पटन पर भारतीय संविधान की कितनी प्रतियां रखी गई थी जिस पर सभी सदस्य ने हस्ताक्षर किए? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम राष्ट्रीय आपातकाल का उद्घोषणा कब हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में प्रथम बार राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा किया गया है और दूसरी बार उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया है। अब तक दो बार आपातकाल हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब राष्ट्रीय द्वारा वित्तीय आपातकाल की उद्घोषणा की जाती है तब संसद द्वारा किसका अनुमोदन कितने दिन के अंतर्गत किया जाना चाहिए? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा दो महीना के अंतर्गत। दोस्तों नो, दो महीना के अंतर्गत यानी अंदर हमें वित्तीय आपातकाल का उद्घोषणा कर देनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन कब किया गया? इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को। दोस्तों उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का अंतिम दिन कौन सा था जिस दिन संविधान सभा के सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के अंतरिम संसद में किस दिन परिवर्तित किया गया था? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को। दोस्तों छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को संसद द्वारा संविधान सभा में अंतरिम संसद को परिवर्तित किया गया था। आज का क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और आपको कैसा लगा वीडियो, यह वीडियो आप ज़रूर बताएं और पार्ट टू।